आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ In this question What was the profit of all countries together in the year 2016 If the total imports of all countries together was Rs.385 करो तो आपको यहाँ पे import की total value दे रखें 2016 के लिए और आपसे पूछ रहा है कि profit की value क्या होगी तो यहाँ पे आपको एक table show कर रखें यहाँ पे आपको years दे रखें हैं और आपको नीचे की तरफ vertically आप जाओगे तो यह आपको country show हो रही है और यह जो data आपको show हो रहा है यह आपको data है export का data और इधर आपके पास options है answer के तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं बात हो रही है 2016 की तो यहाँ पे हमें given data क्या है कि हमको import की value पता है that is 385 रुपीज करोड में हमें दे रखे हैं तो हम क्या करते हैं export निकाल लेते हैं कि total export कितना है तो total export के लिए हम लोग क्या करेंगे 90 plus 100 plus 65 plus 25 plus 110 plus 120 तो यह मेरे पास निकल के आएगा 510 मेरे पास 2016 का total export आ जाएगा 510 अब हमें क्या करना है हम लोग को निकालना है profit तो profit हम लोग के पास क्या होता है profit हमारे पास यह है कि हम जितना export कर रहे हैं और जितना import हो रहा है इन दोनों का जो difference है वो हमें क्या देगा profit की value देगा तो हमारे पास क्या हो जाएगा 510 में से मैं 385 यहाँ पर subtract करता हूँ तो मेरे पास answer कितना आएगा मेरे पास answer आएगा unit digit पर होना चाहिए 5 ठीक है तो unit digit पर 5 मुझको कहा मिल रहा है एक ही ऐस option है यह हमारे पास आजाएगा 125 तो हमारा इस question का answer होगा 125 और वो मुझको मिल रहा है option A में और यही इस question का correct answer होगा तो थेंक यू